Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो जैसा कि मैंने आप सभी को एक प्रॉमिस किया था कि अब के साल जो है मैंने आप सभी को एक नारा भी दिया था कि yoneek classes का नारा है sose हमारा है। तो ये नारा केवल ऐसे ही बोलने के लिए नहीं है, हमें इसको साकार करके दिखाना है। और आपको पता होगा कि हमारे चैनल से जुड़ने से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के जो हैं सिलेक्शन हुए थे पिछले साल भी और इस साल भी होंगे, है ना। लेकिन उसके लिए हमें करनी पड़ेगी प्रेपरेशन, और प्रेपरेशन के लिए हमें कुछ important topics का तो पता होना ही चाहिए। तो मैंने आप सभी के लिए मैथ्स और रीजनिंग दोनों के ही important topics जो है उसकी वीडियोस बना दी थी। फिर बच्चों का कमेंट आया कि नहीं मैम हमें तो साइंस का भी चाहिए, क्योंकि साइंस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम उसको नेग्लेक्ट कैसे कर दें। तो चलिए आज हम important topics जानते हैं साइंस के आप सभी के लिए, ठीक है। important topics बोल लो, चैप्टर्स बोल लो, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा काम तो वही करना बनता है आप सभी को। आप सभी को बहुत सर्दी लग रही होगी, तो इस सर्दी को थोड़ा सा भगाने के लिए आप सभी क्या कर सकते हैं, सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, साथ ही वीडियो को आप लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज की क्लास, मतलब वीडियो में मैं आपको बताती हूँ जो हमारा जो कंटेंट है वो है important topics आपके साइंस के। सो फर्स्ट आपका जो है, देखो मैंने यहाँ पे इंडेक्स वाइज नहीं लिया है, यानी कि सीरियल वाइज नहीं लिया है, जो चीज़ मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रही है मैंने वो सब लिख डाली कैसे भी करके ऊपर नीचे। तो सबसे पहले मैंने लिखा micro organisms friend and foe. This chapter is very very important, मतलब कि इस चैप्टर से क्वेश्चन तो ज़रूर आता है, तो इसको तो स्टार मार्क कर लो, इसको तो बेशक से दो बार एन सी ई आर टी की रीड कर लो, लेकिन इस चैप्टर को तो आप बिल्कुल भी नहीं ऐसे मतलब छोड़ नहीं सकते। ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें से पक्का एक क्वेश्चन तो पक्का से आएगा। और, अ, शायद अर्पित ने या पता नहीं किसी और बच्चे ने इंटरव्यू दिया था हमारे को, तो उसने बताया था कि हमारा ही कोई करवाया हुआ क्वेश्चन बिल्कुल as it is same copy आ गया था। तो ये तो काफ़ी अच्छी बात है। तो जो बच्चा जो है क्लासेस को देखता होगा बिल्कुल रेगुलरली और बिल्कुल कंसर्न के साथ देखता होगा, उसका तो फिर क्वेश्चन गलत जाने नहीं वाला और उसको फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं आपके सेकंड जो है वो है सिंथेटिक फाइबर्स एंड फैब्रिक्स, और एक प्लास्टिक भी होता है इसमें, ठीक है, प्लास्टिक्स भी होता है, ठीक है। सो प्लास्टिक्स जो है उसको भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। तो सिंथेटिक फाइबर्स मेरे ख्याल से आपके इस, अ, बार के टर्म में से या एकेडमिक ईयर में से शायद ये डिलीटेड चैप्टर है, I don't know कि मतलब पक्का नहीं पता मुझे है या नहीं है, बट मे बी डिलीटेड है। लेकिन सिंथेटिक फाइबर्स की भी मैंने MCQs आप सभी को कराए हुए हैं, तो उनको आप देखो, आपको समझ में आ जाएगा। एंड इतना कुछ मुश्किल नहीं है, ईजी चैप्टर है। जो ईजी ईजी चैप्टर्स हैं उसी में से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, और जो ईजी चैप्टर हमें लग रहे हैं वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, तो ये भी आपको करके जाना है। एक आपका चैप्टर आता है फिजिक्स में से, chemical effects of electric current. Chemical effects of electric current ये भी अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये जो बच्चा नहीं करके गया समझो फिर उसकी साइंस तो ऐसी सी होएगी, क्योंकि इसमें से एक आपका आता है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोप्लेट करके कुछ होता है एक टॉपिक, वो आता है आपका, ठीक है। मुझे पूरा याद नहीं है क्योंकि मुझे पढ़ाए हुए काफ़ी टाइम हो चुका है इस चैप्टर को। हाँ, मैंने MCQs इसके कराए हुए होंगे और इसमें काफ़ी सारे अलग-अलग चीज़ें बताई जाती हैं, तो वो सब इसमें जो है इंक्लूड है और ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, सो नेक्स्ट आपका चैप्टर आता है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, यानी कि क्रॉप का प्रोडक्शन कैसे होता है और उसकी मैनेजमेंट हम कैसे कर सकते हैं। तो ये चैप्टर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हाँ, मैं ये बोल सकती हूँ कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितने आपके micro organism and chemical effect of electric current है, बट हाँ ये भी किसी हद तक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद है रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स। सो ये वाला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है बायोलॉजी का, ठीक है। बायोलॉजी के एक दो चैप्टर ऐसे हैं जो कि इतने इंपॉर्टेंट है कि इसमें से क्वेश्चंस तो ज़रूर आएंगे। तो ये वाला चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल एनसीईआरटी से अच्छे से रीड करेंगे और अच्छे से इसके MCQs को भी अटैम्प्ट करना है, जितने भी डायग्राम्स हैं उन सबको भी अच्छे से करना है क्योंकि पिक्चर वाले क्वेश्चंस भी आ जाते हैं, है ना। अब चलते हैं नेक्स्ट पर, और नेक्स्ट आपके पास है ये वाला। नेक्स्ट आपका बायोलॉजी का, मैं कह सकती हूँ कि बायोलॉजी की जान है ये वाला chapter, cell, cell structure and functions. So cell क्या होता है, उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसके फंक्शंस कैसे होते हैं, आपको इस चैप्टर में ये बताया जाएगा। एंड ये चैप्टर सच में बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको अच्छे से एनसीईआरटी से रीड करना है। और इसके जो इमेज वाले होते हैं ना क्वेश्चंस, पिक्चर्स वाले, सेल किस टाइप के होता है, रेड ब्लड सेल दिया हुआ है आपको, एक स्पाइनल कॉर्ड भी दिया हुआ है, न्यूक्लियस सेल भी दिया हुआ है, तो उन सब के पार्ट्स को भी आपको अच्छे से याद करना है। उसके बाद है लाइट। लाइट चैप्टर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप अच्छे से करेंगे। ये फिजिक्स का चैप्टर है, ठीक है। लाइट इतना भी मुश्किल नहीं है क्योंकि टेंथ में थोड़ा मुश्किल होता है, एट्थ तक के लेवल का करना है तो ईजी है, इतना मुश्किल नहीं है। उसके बाद है आपका एक chapter conservation of plants and animals. इस चैप्टर में से भी काफ़ी क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, तो ये चैप्टर भी ज़रूर करेंगे, ठीक है। इसमें फ्लोरा फोना का कॉन्सेप्ट जो है वो आना चाहिए, रेड डेटा बुक के बारे में पता होना चाहिए, नेशनल पार्क्स जो है, कुछ नेशनल पार्क ऐसे होते हैं उनके बारे में पता होना चाहिए कि इस नेशनल पार्क में कौन सा एनिमल जो है उसको प्रोटेक्ट किया गया है, इस तरीके से। जैसे जो गिर होता है जी I R, उसमें लायन जो है उसको प्रोटेक्ट किया जाता है, इस तरीके से होता है, ठीक है। एक सुंदरबन है जिसमें कि नाम नहीं याद आ रहा मुझे, सुंदरबन में भी किसी उसको एनिमल को किया जाता है, वाइल्ड एनिमल ही होता है वो। उसके बाद है नेक्स्ट आपका chapter reaching the age of adolescence. Reaching the age of adolescence बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसमें से भी क्वेश्चंस पूछने को मतलब आते हैं। एक आपसे पूछा जा सकता है कि मेनोपोज क्या होता है, मैनो एनार्की क्या होती है, ठीक है, मेनार्की जिसको बोलते हैं, मेनोपोज मेनार्की, ये पूछे जा सकते हैं। और आपसे जो है कोई पैसेज दे के भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपसे इस चैप्टर में से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इसको भी आपको क्या करना है, लाइन टू लाइन रीड करना है। उसके बाद आपका चैप्टर आता है फोर्स एंड प्रेशर। ये भी फिजिक्स का काफ़ी इंपॉर्टेंट और मेन चैप्टर होता है, तो इसको भी आप सभी अच्छे से करेंगे, ठीक है। उसके बाद साउंड, साउंड भी अगेन फिजिक्स का चैप्टर है, इसको भी करना है बिल्कुल अच्छे से। फिजिक्स के जो चैप्टर्स है उसमें जो है आपको जैसे लाइट वाला चैप्टर है तो जो इमेजेस आपको दी हुई है वो आपको पता होनी चाहिए और छोटे छोटे कीवर्ड्स भी पता होने चाहिए, जैसे कि फोर्स क्या होता है, फोर्स की डेफिनेशन क्या होती है, उसकी मेजरमेंट की एसआई यूनिट क्या होती है, ठीक है, ऐसे ही इसकी प्रेशर की क्या होता है, जैसे कि प्रेशर की पास्कल में होती है, इस तरीके से। तो बाकी आपको ये सारी चीज़ें जो है आनी चाहिए। फिर मैग्नेटिक फोर्स हो गया, ठीक है, मस्कुलर फोर्स हो गया, इस तरीके से आपको पता होना चाहिए। उसके बाद है नेक्स्ट आपका combustion and flame. Combustion and flame जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसमें से हो सकता है कि आपको एक कैंडल जो है वो दे दी जाए, एक बर्निंग कैंडल कैंडल दे दी जाए और ऐसे करके आपको जो है डैश डैश करके एरो दे दी जाए ए बी सी डी, और आपको नाम बताना हो कि कौन सा आउटर मोस्ट पार्ट है, कौन सा मिडिल पार्ट है, कौन सा जो है आपका अपर पार्ट है, इस तरीके से। उसके बाद लास्ट आपका, और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, metals and non metals. So question इस तरीके से पूछा जा सकता है कि which which are the following is not a non metal, कि इनमें से कौन सा एक नॉन मेटल नहीं है या फिर इनमें से कौन सा जो है एक मेटल है, इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, read to line to line read करना है। आई होप आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी और आप सभी ने इन सभी चैप्टर्स को नोट डाउन तो कर ही लिया होगा। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि आपने कौन-कौन से चैप्टर्स जो हैं उनको पढ़ लिया है। साथ ही आप सभी लाइक जो है वो ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। जल्दी जल्दी से लाइक कर दो। और देखो यहाँ तक आ गए हो तो मेरे को पूरी श्योरिटी हो गई है कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी है, क्योंकि अच्छी लगी है तभी तो इतने एंडिंग तक आए हो। तो अब एक लाइक तो बनता है ना भाई, मुझे भी थोड़ा सा अप्रिशिएशन दे दो, लाइक कर दो, कमेंट कर दो। और हाँ, जो बच्चा न्यू है उसको बार बार ना बोलना पड़े, क्योंकि आप सभी समझदार बहुत हैं। तो आप सभी अपने अच्छे के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, जिससे कि आप सभी को important topics और क्लासेज और इम्पोर्टेंट अपडेट्स सब कुछ टाइम टू टाइम मिलेगी। और एग्ज़ाम आपका इतना नज़दीक आ गया है तो आप सभी की तैयारी भी अच्छे से होनी चाहिए। तो इसके लिए आप जो है yoneek classes को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं जिससे कि नोटिफिकेशन आए, ठीक है, वीडियोस की। साथ में Telegram group की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, उसको जो है ज्वाइन कर लीजिएगा। और हमारी yoneek classes की आईडी जो है इंस्टाग्राम पर भी है, तो अगर कोई बच्चा इंस्टाग्राम पर है तो वो हमसे जो है जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकता है, ताकि आप sose में जाने के बाद भी हमारे साथ जुड़े रहो। और आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप पर्सनली भी मैसेज कर सकते हो। पेड क्लासेस का किसी को अगर इन्फॉर्मेशन लेना तो इंस्टाग्राम पर आपको मिल जाएगी पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन, आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much for watching this video, stay tuned.